तो आज हम जानेंगे दोस्तों जीवन में सम्मान और उन्नति के लिए प्रयोग और सब भी जो समस्या है उसको हल करने के लिए जो प्रयोग है उसके लिए ठीक है और एक और प्रयोग है जो हर काम मसान करने वाला प्रयोग है ठीक है तो इन तीनों को प्रयोग जानेंगे तो सबसे पहले हम जानेते हैं जीवन में सम्मान अरुणती के लिए आप जीवन निटी करना चाहते हो अथवा हरकारिय में सफलता और सम्मान पना चाहते हो तो अनार की कलम द्वारा जाफरण तह मुश्वर से कोरे सपित कागज पर उड़ती नक्ष को आप 11 मतलब यह जो कि नमाज के बाद उन नक्षों को आटे की गोलिया में लपेट कर दरिया में डालाना है यह कारिया आपको नित्ते ही 11 दिन तोक सुर्य छिपने से पहले करना है इससे उन्नती आउश्य होती है दोस्तों अगला प्रयोग है जो सभी समांस्याओं का हल के लिए ठीक है तो आप इस नक्ष को मुश्क जाफरन और गुलाब वरकर से लिखना है अगर नक्रिया वैसाय में आदि कुकुष्य मस्या होती इस नक्ष को मुम जाम करके दामें बाजू पर बांध लेना है यदि रोगी के लिए प्रयोग के जाना है तो नक्ष को कुई के पानी में धोकर वह प काम असान करने के लिए ठीक है जीवन के हर छेत्रें पर आया कुछ नहीं कुछ रचनी आती रहती हैं दोस्तों इन्हें दूर किये बिना हम सुखी जीवन नहीं बिता सकते हैं इसके लिए आपको मैं कुछ चमतकारी नक्ष को बताऊंगो जो इसलामी तंद्र में दिया हु इसके प्रभाव से किसी विकार्य में आने वाली मुश्किल और परसानियां दूर हो जाएगी दूस्तों हर काम असानी से मतलब ततकाल हल हो जाता है दूसरा नक्ष है इसका इस नक्ष से कोई जैसे कि आप पहले नक्ष को बनाए इस नक्ष से अगर आपको कोई लाब प्रभाव कालरी एवां उपयोगी मुस्लिम नक्ष है जो इस तरी पूरुस इस नक्ष को जाफरन और मुस्क से लिख करके मौम जामा करके अपने बाजू पर बांदेगा उसे सत्रू मुह उठाकर भी नहीं देखता है जोस्तों यदि कोई परसानी होती है तो वह भी दू चुल्प हो जाता है वह जहां भी जाएगा सम्मानी मेलें दोस्तों इसलगी को लज्जी फोना पड़ेगा इससे रोजी मतलब जो रोज़ी रोज़गार में बरकद भी होता है और मंचाही मुराद पूरा भी होता है और कभी किसी के आगे हांत पहराना भी नहीं बना देने ठीक है तो यह हर मकसद की कामयाभी के लिए है दोस्तों जो इसे बांदेगा खुदा उसकी मदद जरू करेगा इसका सारा काम असान हो जाएगा दोस्तों